Hello students, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने पर्यायवाची शब्दों का किया था, यदि आपने नहीं देखा है तो उसको देखिएगा। R B S E की बुक से कर रहे हैं हम लोग नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की। आज हम करने वाले हैं विलोम शब्द। तो ये बुक के अंदर से ही मैंने लिए हैं विलोम शब्दों की सूची। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। इस साइड देखिए शब्द लिखे हुए हैं और इसके विलोम यहाँ लिखे हुए हैं। अमृत, अमृत का विलोम होता है विष, ठीक है, अमृत का विलोम होता है विष। अर्थ का विलोम होता है अनर्थ, अर्थ का विलोम क्या होता है? अनर्थ। नेक्स्ट है अग्रज, अग्रज का विलोम होता है अनुज। तो मैंने कई बार आपको बताया है कि जा होता है जन्म लेने वाला, तो जिसने आगे जन्म लिया है वो है अग्रज और जिसने पीछे जन्म लिया है वो है अनुज। नेक्स्ट है अंत, अंत का है आदि, ठीक है। तो जो ऐसे विलोम शब्द होंगे जिनको आपको याद करना है तो उनको मैं आपको बताती जाऊंगी, ठीक है। तो ये क्या है? अंत, अंत का विलोम क्या है? आदि, इसे आपको ध्यान में रखना है। अंश का विलोम है पूर्ण, अंश यानी छोटा सा जो अंश होता है, तो बहुत सारे अंश मिलकर क्या बनते हैं? पूर्ण बनते हैं, तो अंश का विलोम पूर्ण। अवतल का उल्टा है उत्तल, अवतल का विलोम है उत्तल। अल्प यानी कम और अति यानी ज्यादा, तो अल्प का विलोम है ज्यादा। तो एग्जाम में अल्प का विलोम यदि ज्यादा आता है और अति आता है तो आप वहां पर अति को टिक करेंगे, ठीक है, ज्यादा को नहीं, क्योंकि जैसा शब्द होता है उसका विलोम जो है वो है भी उसी के तरीके का होता है। अति का विलोम है, अल्प का विलोम है अति और कम का विलोम है ज्यादा। नेक्स्ट है अनेक, अनेक का है एक। अंधकार का है प्रकाश, अंधेरा का क्या है? रोशनी, और अंधकार का है प्रकाश। अपमान का अपोजिट है सम्मान, अपमान का अपोजिट क्या है? सम्मान। अस्त का है उदय। नेक्स्ट है अपेक्षा का है उपेक्षा, ठीक है। चलिए इधर देखिए, अब ये वाला प्रश्न जो है वो कई बार आता है, कौन सा? अज्ञ और विज्ञ का, क्योंकि यहाँ पर कंफ्यूजन देते हैं अज्ञ, विज्ञ, अनभिज्ञ और अभिज्ञ, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक चीज को ध्यान में रख लीजिए। तो देखिए अज्ञ जो है उसका अर्थ क्या होता है? मूर्ख, ठीक है, जिसे ज्ञान ना हो, तो इसका अपोजिट है विज्ञ। अब एक जो अनभिज्ञ आता है तो अनभिज्ञ का अपोजिट क्या होगा? विज्ञ होगा। अनभिज्ञ यानी कि जिसे भी ज्ञान ना हो, ठीक है। अज्ञ का अपोजिट विज्ञ, अनभिज्ञ का अपोजिट भी विज्ञ ही होगा, तो ये आपको ध्यान देना है। आदि का होगा अंत, नेक्स्ट है आस्तिक। आस्तिक का हुआ नास्तिक, जो कि आपको पता है। आरोह, आरोह का अर्थ होता है, कई बार इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं हम। आरोह का अर्थ होता है कि जब कम से ज्यादा की तरफ जा रहे होते हैं तो आरोह, और जब ज्यादा से कम की तरफ आ रहे होते हैं तो वह अवरोह। ठीक है, तो आरोह का अपोजिट है अवरोह। आकाश का है पाताल, आशा का है निराशा। तो ये कुछ शब्द ऐसे हैं जो बहुत इजी है, जो आपको आते भी हैं, जो नहीं आते हैं उनको आपको याद रखना है। आशीर्वाद का अपोजिट है अभिशाप। आशीर्वाद का विलोम क्या है? अभिशाप। नेक्स्ट है आरंभ का, यानी प्रारंभ, प्रारंभ या आरंभ, इसका अंत क्या है? प्रारंभ का विलोम क्या है? अंत। आवश्यक, जो चीज आवश्यक है और इसमें अन उपसर्ग लग गया तो हो गया अनावश्यक। आदान का विलोम है प्रदान। आयात का विलोम क्या है? निर्यात। आयात का विलोम है निर्यात। और आदर का विलोम क्या है? अनादर। नेक्स्ट देखिए, अनादर तक हो गया। अनुलोम का है विलोम या प्रतिलोम, दोनों ही आएगा। अनुलोम का अपोजिट विलोम शब्द क्या है? विलोम भी है और प्रतिलोम भी है। अतिवृष्टि, ज्यादा वृष्टि हो गई, ज्यादा बारिश हो गई तो हो गया अतिवृष्टि, और कम हुई तो अल्पवृष्टि या अनावृष्टि। ठीक है, तो यदि ऑप्शन में अल्पवृष्टि और अनावृष्टि दोनों ही होता है तो आपको कहाँ लगाना है? अति का अनावृष्टि लगाना है, अतिवृष्टि का अनावृष्टि। अनुकूल का होता है प्रतिकूल, लेकिन जहां तक है ऑप्शन में आपको अनावृष्टि और अल्पवृष्टि दोनों नहीं मिलेगा, एक ही मिलेगा। या तो अतिवृष्टि का अल्पवृष्टि होगा या अतिवृष्टि का विलोम अनावृष्टि मिलेगा। अनुकूल का है प्रतिकूल। तो देखिए, जिसने तत्सम तद्भव जो है वो याद किए हैं, जिसने उपसर्ग प्रत्यय याद किए हैं, तो उसको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी विलोम शब्द को करने में। अनुकूल का अपोजिट है प्रतिकूल। अपराधी का है निरअपराध। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही निर उपसर्ग लगा तो धी के ऊपर जो बड़ी की मात्रा थी वो लुप्त हो गई। अपराधी का हुआ निरअपराध। ठीक है, तो निरअपराधी नहीं करना, निरअपराध करना है। अवनी का है अंबर। ईमानदार का है बेईमान, ईमानदार का है बेईमान। नेक्स्ट इधर देखिए, आयात का निर्यात हमने कर लिया था। आदर का है अनादर, ठीक है, तो इसमें कौन सा है उपसर्ग? अन। आश्रित का है अनाश्रित, अना अनाश्रित, तो यहाँ पर भी अन उपसर्ग ही है। इष्ट का है अनिष्ट। इह लोक का है परलोक, इह लोक यानी कि जो इस लोक की बात हो रही है और परलोक यानी कि दूसरे लोक की बात हो रही है। इच्छा का है अनिच्छा, इच्छा में अन उपसर्ग लगा और क्या बना? अनिच्छा। इष्ट का है अनिष्ट और कड़वा का है मीठा। तो जहां तक हमने देखा कि उपसर्ग जो है जिनको बहुत अच्छे से आ गए हैं तो उनको विलोम शब्द करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। नेक्स्ट है उत्तम का है अधम, उत्तम का अधम, ये याद रखना है आपको, उत्तम का है अधम। उदार का है अनुदार, उपचार का है अपचार, उपर्युक्त का है अनुपयुक्त, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा उपसर्ग लग गया है आपका? यहाँ पर अन उपसर्ग है, अनु उपसर्ग नहीं है। कौन सा है? अन उपसर्ग है। अन लगा उपयुक्त में और बन गया अनुपयुक्त। उचित का है अनुचित, ठीक है, यहाँ पर भी अनुपसर्ग ही है। उपकार का है अपकार, उत्तीर्ण का है अनुत्तीर्ण, ठीक है। तो जहां पर भी आप देखेंगे कि मूल शब्द उ से स्टार्ट है, उ से प्रारंभ है, तो वहां पर उपसर्ग जो है वो अन ही होता है, ठीक है। उन्नति का है अवनति, उदयाचल का है अस्ताचल और उच्च का है निम्न, उद्घाटन का है समापन। तो जिन बच्चों ने मेरे सभी वीडियोस देखे हैं उपसर्ग, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, तो उन्हें बहुत ही आसानी से विलोम शब्द जो है वो आ रहे होंगे। नेक्स्ट है कदाचार का है सदाचार, क्रय का है विक्रय, क्रय यानी खरीदना और विक्रय यानी बेचना। कपूत का है सपूत, तो देखिए ये भी मैंने आपको बताया था, क का अर्थ होता है बुरा और स का अर्थ होता है अच्छा, ठीक है। तो कपूत का अपोजिट हुआ सपूत। ये कुछ ऐसी बातें होती है जो मैं आपको बताती हूँ कि अगर एग्जाम में ऐसा शब्द आ जाता है जो आपने नहीं पढ़ा या नहीं याद कर पाए, तो आप इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखकर भी सही उत्तर दे सकते हैं। कोमल का है कठोर, खुशबू का है बदबू, ठीक है। अब यहाँ पर ये उर्दू का उपसर्ग है, कौन सा? बद, ठीक है। खुश के आगे, खुश के आगे नहीं, देखिए बू के आगे खुश लगा तो खुशबू बन गया, और बू के आगे बद लगा उपसर्ग तो ये बदबू बन गया, ठीक है। इस तरीके से ये शब्द भी बने हुए हैं। खंडन का है मंडन, खंडन यानी कि उस चीज का विखंडित हो जाना, ठीक है, उस चीज के टुकड़े हो जाना, और मंडन यानी कि उस चीज का बनना। खंडन का है मंडन, यहाँ देखिए गहरा, गहरा का क्या है? उथला। ग्रीष्म का है शीत, ग्रीष्म का क्या है? शीत। गर्मी का है सर्दी। गुण का है दोष और गुरु का है लघु। अब यहाँ पर ध्यान क्या देना है आपको, एक तो ये ध्यान देना है शब्द शुद्धि, दूसरा याद ध्यान देना है विलोम शब्द। गुरु में रा के पीछे छोटे ऊ की मात्रा लगी हुई है, बड़े ऊ की नहीं। इसी तरीके से लघु में छोटे ऊ की मात्रा है, बड़े ऊ की नहीं। तो गुरु का अपोजिट क्या है? लघु। गोचर का है अगोचर, ठीक है, गोचर का है अगोचर। नेक्स्ट है उत्पत्ति। उत्पत्ति का है विनाश, जहां पर किसी चीज की शुरुआत हुई है और जहां चीज किसी चीज का अंत हुआ है, एक दूसरे के विलोम होते हैं। उत्पत्ति उसका है विनाश। उत्तरायण, उसका अपोजिट क्या होगा? दक्षिणायन, ठीक है, उत्तर का विलोम होगा दक्षिण, इसी तरीके से उत्तरायण का होगा दक्षिणायन। उपसर्ग का हो, अब देखिए अब उपसर्ग का प्रत्यय जो है वो नहीं करेंगे, उपसर्ग का क्या करेंगे? अपसर्ग या परसर्ग। उपसर्ग का क्या है विलोम शब्द? अपसर्ग और परसर्ग। अब ये आपको याद रखना है। उन्मुख का है विमुख, उन्मुख का क्या है? विमुख। उपजाऊ का है अनउपजाऊ, अनुपजाऊ। एकता का है अनेकता और एक का है अनेक। नेक्स्ट देखिए एकाग्र का है चंचल, एकाग्र का क्या है? चंचल। अब आपको यदि उपसर्ग बहुत अच्छे से भी याद हो गए हैं तो आपको ऐसा भी नहीं करना है कि विलोम शब्द बनाते वक्त आप उनमें सभी में उपसर्ग लगाकर ही विलोम शब्द बना देंगे, आपको शब्द जो है वो ध्यान में देना है। अब एकता का आपने बना दिया अनएकता, ठीक है, तो देखिए यहाँ एकाग्र का अनएकाग्र नहीं बनाना है, एकाग्र का है चंचल। नेक्स्ट है ऐतिहासिक, ऐतिहासिक का अन अनैतिहासिक, ठीक है, अनैतिहासिक ध्यान देना है। ऐतिहासिक का शब्द शुद्धि के अकॉर्डिंग भी ध्यान देना है, अनैतिहासिक। नेक्स्ट है एकार्थक का है अनेकार्थक, एक अर्थ वाले और ये अनेक अर्थ वाले, ठीक है, एकार्थक का है अनेकार्थक। औचित्य का है अनौचित्य। नेक्स्ट है औपचारिक का है अनौपचारिक। औपचारिक में कौन सा उपसर्ग लगा है तो वो अनौपचारिक बन गया, इसमें अन उपसर्ग ही लगा है।
नेक्स्ट देखिए, गौण का है प्रमुख। गौण यानी कि दूसरा और प्रमुख यानी कि जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो गौण का होगा प्रमुख। गौरव का होगा लाघव। ठीक है, तो गौरव जो है वो किससे बना है? गुरु शब्द से बना है। नेक्स्ट है घृणा। घृणा का है प्रेम। चल का है अचल। चेतन का है अचेतन या जड़। दोनों ही ध्यान रखने हैं, चेतन का अचेतन भी है और जड़ भी। जन्म का है मृत्यु। जय का है पराजय। जय का अपोजिट विजय नहीं करना है, जय का तो वो समानार्थी हो जाएगा विजय, तो जय का जो विलोम है वो होगा पराजय। जटिल का होगा सरल या कठिन का सरल। जीवन का मरण। ज्येष्ठ, ज्येष्ठ यानी बड़ा और कनिष्ठ यानी छोटा, तो कनिष्ठ में ट नहीं आता है, ठा आता है। कनिष्ठ या लघु, लघु का अर्थ भी क्या होता है? छोटा, और कनिष्ठ का अर्थ भी छोटा होता है। तरल का है ठोस। तरुण का है वृद्ध। ठीक है, तरुणावस्था का क्या होता है? वृद्धावस्था होता है। नेक्स्ट है तिमिर। तिमिर यानी कि अंधेरा। तो हमने पर्यायवाची शब्दों में देखा था अंधेरे के समानार्थी या पर्यायवाची क्या था? तिमिर का क्या था? अंधेरा। तो अंधेरे का क्या होगा? प्रकाश होगा, उजाला होगा। तो तिमिर का विलोम है प्रकाश। बंधन का है मुक्ति। बंजर का है उर्वर। तो जिस जमीन में कुछ भी पैदा नहीं हो रहा है वो है बंजर, और जिसमें बहुत सारे जो भी उर्वरक पैदा हो रहे हैं, जो भी वहां पर पौधे पेड़ लगाए हैं वो पैदा हो रहे हैं, वो क्या है? उर्वर। बहिरंग का है अंतरंग। ध्यान देना है, यहाँ पर बहिरंग का विलोम है अंतरंग और भला का है बुरा। दंड का क्या है? पुरस्कार। ठीक है, अब देखना है, कई बार गलती हो जाती है, हम पुरस्कार लिख देते हैं, होता क्या है? पुरस्कार। दिन का है रात। दुराचार का है सदाचार। दुर्लभ का है सुलभ। दूर का है पास और दैव का है दानव। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भद्र का विलोम होगा अभद्र। भद्र यानी कि बुरा दिखने वाला और अभद्र यानी जो बुरा न दिखे। मान का है अपमान। महंगा, महंगा का है सस्ता। मानवीय का है अमानवीय। तो ये तो कुछ बिल्कुल आसान ही है जो कि आप कर पाते हैं, जो डिफिकल्ट होंगे उनको मैं आपको समझाती जाऊंगी। मानव का है दानव। अब देखिए मानव जो है उसकी यदि संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगा?
यहाँ मूल शब्द क्या है? मनु। ठीक है, मनु जो है वो मूल शब्द है। मित्र का है शत्रु, मुख्य का है गौण, मेहमान का है मेजबान। अब इसको याद रखना है, मेहमान का अपोजिट होगा मेजबान। मोटा का है पतला, मौखिक यानी कि जो केवल मुंह से बोला जाए, और लिखित यानी जो लिखकर बताया जाए, तो मौखिक का होगा लिखित। मंगल का हो अमंगल, और यश का होगा अपयश। अब देखिए नवीन का होगा प्राचीन, नवीन का क्या होगा? नया है जो, और प्राचीन यानी पुराना। न्यूनतम, न्यूनतम यानी कि कम, कम का क्या होगा? अधिक होगा, तो न्यूनतम इसका होगा अधिकतम। निर्माण, कोई चीज बन रही है उसके बाद उसकी हो रही है विनाश, तो निर्माण, निर्माण का विलोम होगा विनाश। निरक्षर, जिसको अक्षर का ज्ञान ना हो निरक्षर, और जिसको ज्ञान हो वो क्या है? साक्षर। निरर्थक, जिसका कोई अर्थ नहीं है वो क्या है? निरर्थक है, और जिसका अर्थ है एक वो है सार्थक। निराकार का है साकार, नैतिक का है अनैतिक, पतन का है उत्थान, पतन यानी कि उसकी समाप्ति, और उत्थान यानी कि वो चीज नवीन या उसका उद्गम हो रहा है, तो पतन का होगा उत्थान। पठित का होगा अपठित, प्रत्यक्ष का होगा परोक्ष। तो प्रत्यक्ष जो है उसमें कौन सा उपसर्ग है? प्रति, प्रतिधन अक्ष, और यहाँ पर परोक्ष में परह, परह धन अक्ष। ठीक है, देखिए दोनों ही यदि संधि करते हैं तो एक संधि नहीं होगी, यहाँ पर तो है यण संधि प्रतिधन अक्ष, और यहाँ पर है विसर्ग संधि परह धन अक्ष। ध्यान देना है इन दोनों को ही। पुरातन का है नूतन, पुरातन यानी कि वही प्राचीन पुराना, और नूतन यानी नवीन। परतंत्र का है स्वतंत्र, ठीक है, जो खुद ही सारा कार्य कर ले वो है स्वतंत्र, और जो किसी पे डिपेंड है वो क्या है? परतंत्र। तो परतंत्र का अपोजिट होगा स्वतंत्र। नेक्स्ट देखिए, युद्ध का है शांति, योग्य का है अयोग्य, जो योग्य नहीं वो क्या है? अयोग्य। रक्षक का है भक्षक, तो ये तो आपने सुने ही हैं, रक्षक का है भक्षक। अब देखिए याद करने वाली बात, राग का है द्वेष, राग का क्या है? द्वेष। राजा का है रंक, राक्षस का है देवता, रोगी का है नीरोग। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, निरोग नहीं होता है, क्या होता है? नीरोग।
नेक्स्ट है सजीव का है निर्जीव, सम्मान का है अपमान, सादर का है निरादर, तो ये हम देख चुके हैं पहले भी। असंधि का है विग्रह, ठीक है। संधि यानी जब कोई चीज जुड़ती है तो संधि होती है, और जब कोई चीज अलग हो जाती है, विच्छेद हो जाता है, तो उसका है विग्रह। स्वदेश का है परदेश, स्वदेश यानी कि इस देश का और परदेश यानी दूसरे देश का। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर प्रश्न का है उत्तर, प्रशंसा का है निंदा, पुरस्कार का क्या हुआ दंड, पवित्र का है अपवित्र, फल का है निष्फल, ठीक है, फल का क्या होगा अपोजिट, निष्फल। फूल का है कांटा, लाभ का विलोम हानि, लोक का परलोक, वर का है वधु, वधु में बड़े ऊ की मात्रा होती है, वर का विलोम होगा वधु, वरदान का होगा अभिशाप, वरदान का क्या होगा अभिशाप, ठीक है। तो देखिए यदि शाप शब्द भी आता है, शाप, श्राप नहीं होता है, क्या होता है शाप शब्द जो है वो बिल्कुल सही है। व्यभिचारी का होगा सदाचारी, व्यभिचारी का क्या होगा सदाचारी। और विस्मरण यानी भूल जाना और स्मरण यानी याद करना, ठीक है। विस्मरण का विलोम होगा स्मरण। नेक्स्ट है हिंसा, हिंसा का क्या होगा अहिंसा। हर्ष यानी खुशी और विषाद यानी दुख, हर्ष का अपोजिट होगा विषाद। तो हर्ष का आपको दुख विलोम नहीं करना है, आपको इसी का अपोजिट देखना है विषाद, जैसा शब्द उसका विलोम भी उसी तरीके का होना चाहिए। हित का विलोम होगा अहित। क्षणिक, क्षणिक का होगा शाश्वत, क्षणिक का होगा शाश्वत और ज्ञात का होगा अज्ञात। ज्ञात यानी कि किसी चीज का जानना और अज्ञात किसी चीज का न जानना। वरदान का अभिशाप ये हमने देख लिया था। व्यभिचारी का होगा सदाचारी और विस्मरण का स्मरण। विद्वान का क्या होगा मूर्ख, विद्वान का विलोम होगा मूर्ख। शयन का होगा जागरण, शयन यानी कि सोने का यानी कि सो गए, और जागरण यानी कि जागने का। शत्रुता का क्या होगा मित्रता, ठीक है। तो इसमें कौन सा प्रत्यय लगा है, ता प्रत्यय लगा हुआ है। शत्रु का विलोम मित्र होगा, शत्रुता का मित्रता। शुभ का होगा अशुभ, श्लाघा का होगा निंदा, ठीक है। तो इस तरीके से आज हमने R B S E की नाइन से ट्वेल्थ तक की बुक के विलोम शब्द जो है वो कंप्लीट कर लिए। मिलते हैं इसी तरीके से हिंदी व्याकरण के नए टॉपिक के साथ। Thank you.